अरे भाई साहब, क्या बात है जिज्जी। जिज्जी ने मतलब बड़कन्नी जिज्जी ने जो टाइटल लगाया था पहले ऑफिशियली ससुराल वाले घर के मालिक। हाँ अब तुम लोग कुछ भी बोलो, अब जेठ जेठानी कुछ भी बोले, अब वो उस घर पे सिर्फ़ मेरा हक है। बड़कन्नी जिज्जी ने टाइटल लगाया था, लेकिन ये क्या? जिज्जी ने थंबनेल कुछ इस तरह लगाया और टाइटल कर दिया चेंज। क्या हुआ जिज्जी? हाँ फाइनली अपनी औकात पे आ गई। जिज्जी ने टाइटल लिख दिया ऑफिशियली ससुराल वाला घर हम लोग रेनोवेट करवाएँगे। ओहो दिसंबर में आने वाले टाइम पे भाई, दिसंबर में शादी भी है बग्गा की। अब ये थोड़ी है जिज्जी अपने ससुराल नहीं जाएँगी, वैसे अपने मायके में चिपक के रहती थी। इनफैक्ट इनका खुद का हस्बैंड वो भी घर जमाई बन के घर पे ही रहता था, अपने ससुराल में ही रहता था। घर जमाई तो चलो फिर भी बन जाओ, कोई बात नहीं, लेकिन वहाँ पे अपने मम्मी पापा की कोई टेक केयर नहीं है ना। लेकिन आज जब हक जताने की बात आती है ना, जब घर पे हक हो गया, मकान पे हक हो गया और प्रॉपर्टी पे हक हो गया, उस पे ये दोनों बहनें, आप लोगों को पता ही है, वहाँ छुटकन्नी भी मांग रही थी, मैं हक ले लूँगी, है, मैं अपने बच्चे का हक लूँगी, मेरा जो भी हक है घर पे। तो ये दोनों बहनों की सेम मेंटालिटी है। इनको जब सास ससुर को इनकी ज़रूरत थी, जब उन घर में कुछ हो जाए ससुराल में, है ना, एज अ बहू कुछ फ़र्ज़ निभाया नहीं, लेकिन जब हक की बारी आती है तो दोनों ये लोग बिल्कुल इंडिपेंडेंट ना रहे, हम अपना हक लेके रहेंगे, तो कुछ इस तरह का हाल हो जाता है। लेकिन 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 दोस्तों सोचने वाली बात है, जिज्जी ने हाई दैया इस तरह का ये डाल दिया और ऑफिशियली ससुराल वाला अगर हम लोग रेनोवेट करवाएँगे, तो जिज्जी क्या बोलना क्या चाहती हूँ, मुझे हमें करवाना पड़ेगा रेनोवेट। हाँ तो मतलब इस तरह का थंबनेल से क्या समझे हम लोग। So friends, welcome to my channel, it's me Swati and thank you so much. आप लोगों की बहुत अच्छी अच्छी मेरे लिए विशेस आ रही हैं और मैं जो अपना बर्थडे सेलिब्रेट करूंगी कल, मैं अपनी डॉटर के आने के बाद करूंगी, आज हल्का फुल्का करेंगे क्योंकि देखिए आज का दिन है बिल्कुल। और thank you, आप लोग बहुत अच्छी अच्छी विशेस दे रहे हैं। भाई मैं इस वीडियो की तो बात करूंगी करूंगी, लेकिन मैंने अभी ना इस वीडियो में एक टाइटल, इस वीडियो में एक मैंने कमेंट देखा जिसमें मुझे पढ़ के मुझे भी बड़ी हंसी आई, आप लोगों को भी आई होगी। एक ने लिख दिया, nowadays you are looking same as Parineeti Chopra, you are becoming more and more mature in every sense. तो अब जिज्जी सही में, जिज्जी पता नहीं कहाँ पे उड़ गई होंगी, कहाँ पे होंगी, है ना, कौन से आसमान पे पहुँच गई होंगी। परिणीति चोपड़ा इनको बोल दिया गया, किस एंगल से परिणीति चोपड़ा। चलिए भाई हो सकता है लगती हूँ, अब भैया टरू वालों का क्या, टरू वालों को तो कोई भी कुछ भी लग सकता है, खैर है ना। बाकी बहुत सारे <laughs> फिर से आज किसी ने हाइट पूछ ली है जिज्जी की। चलिए वीडियो की बात करते हैं और इससे पहले मैं आप लोगों को एक और Breaking News देना चाहती हूँ दोस्तों। देखिए ब्रेकिंग चैनल आपको इसी चैनल पे मिल, Breaking News जो है आपको इसी चैनल पे मिलती है, Sach ka Sath पे। तो आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो भाई अभी सब्सक्राइब। देखिए जो Bagga Mamma है, आप लोगों को याद होगा जो छोटे जिज्जा और Preeto की सारी शादी की जो वीडियोस है वो बड़कन्नी जिज्जी और Bagga Mamma के चैनल पे आई थी। और भैया ट्रेंडिंग पे गई थी, ये पहले से डिसाइडेड था, तुम कुछ ना दिखाओगे। अंकुश को तो भाई चैनल का एक्सेस भी बहुत टाइम बाद मिला, उसको वो कह रहा था, जब उसने बताया था छुटकन्नी ने, है ना, कि वीडियो बहुत टाइम बाद, पहले हम अपना टाइम स्पेंड कर लेते हैं। मतलब पहले से प्री प्लान्ड था, प्लानिंग के तहत तुम दोनों कुछ ना वीडियो बनाओगे, हाँ कुछ ना डालोगे, अपलोड सिर्फ हम करेंगे, हम शहंशाह हैं। बड़कन्नी जी कहती ना, मैं शहंशाह में जो अक्टूबर में तो भैया <laughs> पैदा हुई थी, हैं, तो कहीं ना कहीं दोनों को मना किया गया था वीडियो डालने का। उसके बाद इन लोगों ने बहुत टाइम बाद थोड़ी थोड़ी ही फुटेज थोड़ी थोड़ी दिखा दिखा के अपने शादी का थोड़ा बहुत डिस्कस किया था अपने चैनल्स पे, चाहे वो Preeto हो चाहे वो अंकुश छोटे जिज्जा हो। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ, Bagga Mamma ने सारी की सारी वीडियोस हाइड कर दी हैं। जो भी Preeto की शादी की वीडियोस थी, अगर आपको याद होगा इनका बटना होता है और जो वहाँ पे पूजा हो रही थी, जितनी भी इन्होंने अपनी चैनल पे वीडियो डाली थी इसकी शादी से रिलेटेड, वो सारी की सारी प्राइवेट कर दी गई है। क्योंकि आपको याद है रिएक्शन चैनल्स ने और मैंने भी अपने चैनल से ये बात रखी थी छुटकन्नी के लिए कि भाई तुम्हारी शादी की सारी वीडियोस तुम्हारे भाई बहन डाल रहे थे, तो अब बग्गा की शादी हो रही है तो उसकी सारी शादी की वीडियोस तुमको डालनी चाहिए, बिल्कुल तुम्हारे चैनल पे आनी चाहिए। कायदे से तो देखिए यही बनता है ना, जब वहां पे उसको अलाउ नहीं किया गया। लेकिन नहीं, Bagga Mamma ने हमारा वीडियो देखा और सारी की सारी वीडियोस कर दी हैं प्राइवेट। तो Bagga Mamma यही चाहता है कि पूरा शादी का एक एक वीडियो मैं ही बनाऊंगा। हाँ, आज जिस तरह से उसने भाई आंचल का welcome किया है, ग्रैंड welcome, मतलब मुझे समझ नहीं आया, सिर्फ डोसा खिला के ग्रैंड welcome aunty जी ने किया और मम्मी जी ने कौन सा welcome किया? हाँ, मम्मी जी ने क्या खाना बनाया? क्या जिस रेस्टोरेंट में आप खाना खा के आए वहाँ पे किचन में अंदर शेफ को हटा के चल मैं बनावांगी खाना, ऐसा कुछ किया? घर पे तो आप लोग बुलाए नहीं, और आप लोग कह रहे थे कि टाइटल तो बड़े उससे डाला है कि ससुराल में पहली बार आई आंचल और उसकी मम्मी, ठीक है, उस पर मैंने रिएक्शन दिया है और आप लोग देख सकते हैं इससे पहले वाला जो मेरा वीडियो है मैंने उसमें सब कुछ बताया है किस तरह से। अब सेकेंड डे अब वो बता रहे हैं कि होटल में अब वो लोग रुके हैं और मम्मी और मम्मी भी वहीं पे हैं, बाकी मैं इधर आ गया हूँ, कल मैं जाऊँगा, अपनी जूती और वो जूत जो शूज़ वगैरह सब निकाल रहा था, तो प्री वेडिंग शूट के लिए आई हैं, है ना। बाकी छुटकन्नी के टाइम पे अगर आपको याद हो, पहले जहाँ पे रोका हुआ था नमन बत्रा, उस केस में जब उन लोगों ने दिल्ली तक बुलाया था तब जिज्जी जिज्जी के परिवार वालों ने मना कर दिया था, नहीं हम छोटे गाँव के लड़के हैं, हम दिल्ली नहीं जाएंगे, उस टाइम तो मना कर दिया गया था। अब यहाँ पे लड़की वाले खुद उसके मम्मी पापा के साथ आंचल यहाँ पे आ चुकी है। हाय प्यार प्यार प्यार। चलिए अब बड़कन्नी पे आ जाते हैं। बड़कन्नी भैया परिणीति चोपड़ा बोल दिया, कभी कोई कुछ कहता है कभी कोई कुछ कहता है, अब तो जिज्जी पता नहीं कौन से आसमान पे पहुंच गई होंगी। और जिज्जी ने बड़े प्यार से लाइक भी किया है उस कमेंट को। तो चलिए आज जिज्जी का जो वीडियो है, आप टाइटल भी चेंज हो गया और थंबनेल कुछ इस प्रकार से लगा दिया गया है।
आज नहा के दो बार आई हैं जिज्जी। दो बार नहा के आई हूँ, डेकोरेशन करती हूँ ना तो वो चमकी चमकी आ जाती है हाथों में, इसलिए फिर मैं दोबारा नहाती हूँ और दोबारा मैं नहा नहाऊँ। हाँ आप तुम लोगों को ये थोड़ी बताऊँगी सुबह से मैं नहाई ही नहीं थी, मैं शाम को नहाती हूँ, साढ़े तीन बजे हमारी मॉर्निंग होती है, हैं, उसके बाद ही हम सारी अपनी सब चीज़ें करते हैं। तो शाम को मैं नहाई हूँ और मैं जब तक शाम को नहीं नहाती मुझे रात को नींद नहीं आती, है ना। और आज मैंने वर्कआउट किया है, फिर एप्पल खा रही थी और कह रही थी कि मैंने व्लॉग अभी एडिट करके, अभी पिछला वीडियो मैंने अभी अपलोड किया है। बाकी आज मैंने वर्कआउट किया और म्यूज़िक चला के, मुझे बिल्कुल भी नाचना नहीं आता, लेकिन मैंने म्यूज़िक चला के वर्कआउट किया। 45 मिनट्स वर्कआउट किया, म्यूज़िक चल रहा था और आप डांस कर रहे हो, कितना अच्छा लगा मुझे। आपके सामने कोई भी नहीं होता और कैसे भी करते हो ना डांस, वर्कआउट हो जाता है। तो जिज्जी वॉज लाइक, वैसे जिज्जी इस वर्कआउट के लिए नीचे एक कमेंट आया हुआ है, आपके एक सब्सक्राइबर कह रहे हैं कि हम आपका वो डांस देखना चाहते हैं। हाय, किस तरह से तुम हाँ म्यूज़िक चला के डांस करती हो। बाकी इससे मुझे वो जो साइक्लोन है ना निधि की दुनिया, वो भी याद आ गई। उसकी शुरू की वीडियोस में इस तरह से ही था, बिपाशा बासु की जो फिटनेस सीरीज़ है उसमें से वो सॉन्ग देख देख के देख देख के वो डांस उसने डाला था अपना। खैर, जिसको डांस पसंद है वो म्यूज़िक चलाओ और डांस करो, है वर्कआउट आपका इस तरह से हो जाएगा। फिर जिज्जी ने कुछ पार्सल का बताया कि आज मेरा पार्सल भी डिस्पैच हो गया है टानियारा से। साड़ी का जो मैंने वेडिंग में पहननी है, जो मैंने साड़ी दी थी, अब टानियारा का बहुत अच्छे से प्रमोशन कर रही है, है ना, आपने देखा होगा हर वीडियो में नाम लिया जा रहा है। खैर इनका जो पार्सल है वो डिस्पैच हो गया और साड़ी जो इनको फाइनली पहननी है वेडिंग में वो आ, कल तक आ भी जाएगा। तो जिज्जी सरप्राइज की इतनी जल्दी हो, इतनी खुशी थी जिज्जी के चेहरे पे इस चीज़ की, इतनी सुपर फास्ट सर्विस है, मज़ा आ गया। और <clears throat> फिर जिज्जी आती हैं कि देखो कितना अच्छा लग रहा है मुझे ना। आ, अच्छा कुछ कैंडल्स वगैरह का बता रही थी और इन्होंने कुछ कैंडल्स जो वो आ, कैंडल्स होती हैं फ्लोटिंग कैंडल्स, वो भी कह रही थी कि जब हम लोग यहाँ पे पटना में आए थे पहले वाले घर में, तब मैंने ऑर्डर किया था और मुझे बहुत अच्छा लगता है। फिर कह रही थी कि कैंडल्स जली हो, लाइट्स जली हो पीछे शाम को, और थोड़ी थोड़ी जो ये कैंडल्स की ऑरेंज ऑरेंज और जो वार्मनेस होती है मुझे बहुत अच्छा लगता है, इससे मुझे वार्म पॉजिटिव ऑरा आता है। तो जिज्जी ने कुछ कुछ वर्ड सीख लिए हैं दोस्तों, पॉजिटिव ऑरा और इल्यूजन, याद आया आपको? ये कुछ जिज्जी की डिक्शनरी में वर्ड्स ऐड हो गए हैं। फिर बता रही थी ये सब चीज़ें, और आज ठंड ज़्यादा हो गई है तो वही अपनी शॉल वगैरह कैरी कर रही थी। अच्छा खाने में इन्होंने वो कैंडल्स का वगैरह बता रही थी, और फिर खाने में इन्होंने मूंग की दाल बनाई है और गोभी आलू की सब्ज़ी बनाई है, ज्वार की रोटी बनाई है। और दाल बनाने का तरीका वैसे ही है, जो अलग से वो प्याज को थोड़ा सा लहसुन को फ्राई करती हैं। आज थोड़ा सा ऑलिव ऑयल का यूज़ किया है, बाकी टमाटर की प्यूरी अलग बना के इन्होंने बनाई है। बाकी बाहर जाके गमले ना दिखाएं ऐसा हो नहीं सकता। गमले पौधे, भाई पौधों से सांस, पौधों को वो देखते हुए उनको बहुत अच्छा लगता है, खिलखिलाते हैं ना पौधे इनके, तो उनको बहुत अच्छा फील होता है। बाकी आज वो गुड़ाई वगैरह कर रही थी, थोड़ा बहुत दिखाया भी है इसमें।
फिर आ, गोभी की सब्ज़ी भी इन्होंने बनाई है। बाकी इसी बीच फिर ये क्लीनिंग भी कर रही हैं आज इन्होंने, जो जितने भी कांच की चीज़ें हैं, डेकोरेटिव आइटम्स हैं, मिरर वगैरह सब कांच क्लीन करने की सोची है। जो शू रैक होता है वो भी क्लीन कर रही हैं। बाकी कह रही थी हाउस हेल्पर तो लगी है ना और चीज़ों के लिए, लेकिन मैं ऐसा नहीं कि हाउस हेल्पर के भरोसे मैं भी करती रहती हूँ। बाकी शीशे को मम्मी बताती थी कि पहले अगर आप न्यूज़पेपर से क्लीन करो और जो टिश्यू पेपर होता है उससे क्लीन करो तो बहुत अच्छा होता है। हम लोग पहले पाउडर से, मम्मी कहती है पाउडर से भी अच्छे से क्लीन हो जाता है। उसके बाद <clears throat> लोग बोलते हैं कि बिंदी में तुम बहुत ही अच्छी लगती हो। अब देखो इतने दिनों से लोग बोल रहे थे साड़ी साड़ी, तो जिज्जी ने साड़ी पहन के आप लोग दिखाई। अब रोज़ जिज्जी बिंदी लगा के भी आएंगे, अब जिज्जी इसलिए आज बिंदी लगा के आ गई थी। फिर वॉक करने गई हैं। अच्छा वॉक करने गई हैं और बाल धोने से, धोने थे बट धो नहीं पाई हैं। इन्होंने बोला कि मुझे वॉक करने आना था इसलिए मैंने धोया नहीं, किसी और दिन मैं वॉक बाल धोऊंगी, दोपहर को ऐसे बैठूंगी आराम से ग्यारह बारह बजे धूप में आराम से चाय का कप लेके, और मैं अच्छे से मैं जो हेयर है मेरा वॉश हो जाएगा। बाकी अभी मैं शाम का टाइम है, ऑरेंज खा के आई हूँ, और वैसे दोपहर को खाना चाहिए आफ्टरनून में धूप में। मैं किसी की बात नहीं कर मतलब सुनती, जो मुझे मना किया जाता है ना मैं असल में वही काम ज़रूर ज़रूर करती हूँ। खैर फिर ये सब चीज़ें बोल के जिज्जी कह रही थी कि अब तो मैं बहुत ध्यान देती हूँ, मैं रोस्टेड चना खाती हूँ, बादाम खाती हूँ, चाय पीती हूँ और फ्राइड नहीं खाती हूँ। अब मेरा वेट 55.7 वेट हो गया है, पहले 61 हो गया था, है ना, जब मैं यहाँ पे आई थी घर से, तो अब मेरा काफ़ी वेट कम हो गया है। इसके बाद जिज्जी ने घर पे आके सब कुछ बताया, सारी चीज़ें बताई, और इन्होंने कुछ बताया कि हमें कुछ दिन पहले आईआईटी मंडी से कोई आया है यहाँ, वहाँ पे इनका जो कैफेटेरिया में जो कि ये बता रही एक नया खुला है गेस्ट हाउस एक्सटेंशन करके कुछ था, तो वो लोग आईआईटी मंडी से आए हैं यहाँ पे दो महीने के लिए। तो उन्होंने जब हमारी हिमाचल की गाड़ी देखी तो बड़ा अच्छा लगा। वहाँ पे केक होता है, कॉफ़ी होता है और बहुत तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और मैं तो मोस्टली मोमोज़ ही खाती हूँ, वहाँ की मेरे फेवरेट है। और जो जो फूल जाता है, जिजी जिजी को एक बार में याद नहीं है, भटूरे की बात कर रही थी। तो ये सब बताते हुए और बोल रही थी कि हमारे कुछ फ्रेंड्स आ गए थे, हम उनके साथ वॉक करने चले गए, जूस पीने चले गए, फिर हम लोग आए थे, फिर हम दोबारा से हम लोग चले गए, नारियल पानी पी के आए के साथ, फिर नारियल पानी पीकर हम लोग आए, हम बातें कर रहे थे। फिर इन्होंने बताई कि वॉक करते करते हमने खूब बातें करी, मतलब जिज्जी और जिज्जा जी ने भाई आगे की प्लानिंग करनी है। ससुराल पे अभी जो टाइटल डाला है रेनोवेशन, अब चेंज कर दिया गया टाइटल, कि ससुराल वाले घर में किस तरह से क्या किया, क्या क्या करना है, घर जाएंगे शादी के टाइम पे काम करके आएंगे, कैसा कौन सा रूम डेकोरेट करना है। वैसे जिज्जी अभी तो जब तुम करवा चौथ देने गई थी तब तुमने ससुराल का जिक्र नहीं किया, तुमने सास सास ससुर किसी का भी जिक्र नहीं किया था, तुमने अपनी बेस्ट फ्रेंड तक को जो हमेशा तुम शिमला शिमला लेके जाती थी उनका भी जिक्र नहीं किया था। लेकिन अब जाने वाली हैं तो जिज्जी ने सोचा चलो पहले ये टाइटल डाला फिर टाइटल चेंज कर दिया। वहाँ पे ऑफिशियली हम लोग रह रहा करेंगे जब भी जाएंगे वहाँ। अब जिज्जी ने कह दिया ये तो चलो घर है, ये तो रिटायरमेंट के बाद ना हमको देना ही पड़ेगा। फिर हमारा जो, क्योंकि गवर्नमेंट ये जो घर मिला हुआ है उसके बाद।
मेरा सामान वहाँ पे रखना, कुछ बनाना, शिमला जाऊँगी, मम्मी के घर जाऊँगी, है ना? फिर हम लोग वहीं पे रहा करेंगे। अब ये थोड़ी, अब भाभी भी आने वाली है, अब ऐसा थोड़ी कि मैं मायके में रुक जाऊँगी, अभी तक बहुत हुआ सम्मान हाँ? अब मुझको अपने ससुराल में रहना है, अभी हक लेना है, मुझे ससुराल में अपना हक लेना है और प्रॉपर्टी पे हक लूँगी, घर पे हक लूँगी। और सारे मेरे और इनके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वहीं के हैं, है ना? तो वो घर हमारा उसी नाम, उसी एड्रेस पे हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स पे सारा उसी घर का एड्रेस है तो हमारा ही हक है उस घर पे। बाकी ये वाला रूम ऐसे सेट करेंगे, ये वाला ऐसा सेट करेंगे, मम्मी पापा का रूम ऐसे सेट करेंगे। वहाँ पे रूम्स बता रही थी कि दो रूम है, एक मम्मी पापा का रूम है, एक भगवान जी का रूम है, एक बड़ा सा हॉल है और चार रूम्स है, बड़े हॉल है, किचन है। हम थोड़ा चेंज करेंगे स्ट्रक्चर। अब जिज्जी इतना तक सोच चुकी है कि अब स्ट्रक्चर वगैरह भी हम चेंज करके आएँगे, टाइम बहुत लगेगा, है ना। आज हम पूरी वॉक में यही डिस्कशन करते रहे, तो कुछ टाइम बाद आपको जिज्जी ससुराल में दिखेंगी। लेकिन जिज्जी ऐसे तो आपने पहले भी बोला था, असी जावांगे, सामान रख के आवांगे, एक लॉक लगा के आवांगे, लेकिन जिज्जी हुआ क्या था, आपको वहाँ पे परमिशन नहीं मिली थी, है ना। सभी आपने सारा सामान कहाँ रखा था, अपने मायके में। और अभी लेकिन ये सोचने वाली बात है, वहाँ पे जो आपके सास ससुर हैं जब बीमार होते हैं कौन सेवा करता है, जेठ जेठानी करते हैं, है ना। आप तो कुछ करते नहीं हो, आप तो यहाँ पे वेले पड़े रहते हो, बेले कहती हो ना आप। और जब हक की बारी होती है दोनों बहनें पहुंचना चाहती हो, और दोनों बहनें अपनी सास ससुराल को इनडायरेक्टली अंट शंट बोलती हो, सुनाती हो, हैं, लेकिन प्रॉपर्टी ज़रूर लेनी है। कभी आप लोगों ने सेवा करी है जाके, कभी अपनी सासू माँ के पैर दबाए हो? लोग सासू माँ के पैर दबाए तो छोड़ो, जब वो बीमार हो गई थी तब लोगों ने बोला था जाओ थोड़ी सेवा करो। जब घर को देख के लोग बोल रहे थे, वो जो आपको याद है आरओ की टोटी इतनी गंदी हो गई थी, लोगों ने बोला था, भरपूर कमेंट्स आ रहे थे कि जाके थोड़ी सफाई कर आओ, जब तुम्हें तुम्हें भी अच्छा एक बहू रानी बनने का वो मिल जाएगा, वहाँ पे क्लीनिंग वगैरह कराओ, बड़ी क्लीनिंग क्लीनिंग करती हो। तो भी नहीं गई थी जिज्जी, यहीं पे घर पे बैठ के जिज्जी ने, और सासू माँ बीमार हुई थी तो पार्क में घूमते घूमते खूब वीडियोस बनाए थे, कंटेंट छापा था। बहुत लोगों की कंप्लेंट रहती है ससुराल नहीं रहती, अब मेरे व्लॉग से आप लोगों को पता चल जाएगा। ऑफिशियल अनाउंसमेंट पहले भी करी थी बट आज पक्की कह रही हूँ। तो जिज्जी पक्की है तो फिर चेंज क्यों कर दिया टाइटल, क्यों आप एकदम से फिर ऑफिशियली वाले से आप रेनोवेशन पे आ गए? हाँ उफ, बस अब कर रही हूँ, हमारा वही घर है और ये तो सरकारी है, रिटायरमेंट के बाद तो हमको जाना ही है। शिमला गए, मम्मी के पास गए, फिर उधर चले गए। मतलब जिज्जी कह रही हैं कि अब उस वाले घर पे हमारा हक है। खैर ये तो वक्त ही हालात जज्बात बाद में ही पता चलेगा टाइम आने पे कि कितना आप ससुराल में जा पाती हो, हक जता पाती हो, कितनी आपको परमिशन मिल जाती है सास ससुर से वहाँ पे कमरा स्ट्रक्चर बदलने का, सारे कमरों में है ये इतने कमरे हैं, ये इतने कमरे हैं। मतलब ये लोग देखिए लड़कियों को क्या एग्जाम्पल दे रहे हैं कि वैसे अपने सास ससुराल से जब उनको ज़रूरत हो तुम्हारी, है ना, हारी बीमारी कुछ भी हो, उनको बिल्कुल उनके लिए कोई कुछ मत करो, ठीक है? लेकिन हक अपना ज़रूर याद रखो, प्रॉपर्टी पे हो, ठीक है, घर पे हो, मकान पे, ये सब चीज़ें पता रहती हैं। और ये बोलती हैं ना कि मुझे मटेरियलिस्टिक चीज़ों से प्यार नहीं है, जी तुम्हें सिर्फ मटेरियलिस्टिक चीज़ों से ही प्यार है, दोनों बहनों को, है ना, ब्रांड ब्रांड करती हैं, कभी ना इंसान से प्यार है ना इमोशन से प्यार है, किसी से प्यार नहीं है, वैल्यू नहीं है रिश्तों की, कदर नहीं है। इनको अगर प्यार है तो मटेरियलिस्टिक चीज़ें, प्रॉपर्टी, घर, बैंक बैलेंस, इन चीज़ों से प्यार है और ये सब दिख भी रहा है, ठीक है। तो देखते हैं बड़कन्नी जिज्जी को आ, क्या घर में एंट्री मिलती है, क्या घर में जिज्जी स्ट्रक्चर बदल पाती हैं, क्या जिज्जी अपना हक जता पाती हैं, कमरे पे कब्जा कर पाती हैं। हाँ, जेठानी जी का नया घर बन चुका है, हो सकता है जेठानी जी शिफ्ट कर गई हो, तो वो तो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा। बाकी चलिए उधर बग्गा प्री वेडिंग शूट आएगा, उसका नेक्स्ट वीडियो देख लीजिएगा, पक्की बात। हाँ, और अपनी सासू माँ और आंचल को होटल में ठहराया है, होटल में ठहराया है या फिर उन वो लोग अपने पैसों से ठहरे होंगे, तुम लोगों ने तो बड़ा लगाया होगा पैसा। और बड़ा कह रहा था कि हम लोगों ने ग्रैंड्स है वो किया, वेलकम किया मम्मी ने, क्या वेलकम किया, सिर्फ एक डोसा और रसमलाई। मतलब आप लोग सोचिए, तुमने तुम्हारी मम्मी ने घर पे बुलाया होता या बढ़िया से कुछ पकवान खिलाए होते, जब आप लोग उनके घर पे गए थे, याद है कितनी तरह की सब्जियां, अच्छे से ब्रेकफास्ट, वो स्नैक्स वगैरह, चाय वगैरह सब कराया था, याद है कि नहीं याद है? मम्मी जी की पसंद का पापड़ करेला कैसे भूल सकते हैं, सब कुछ याद था उन लोगों को। और ये लोगों ने साफ बोल दिया नहीं शादी से पहले घर पे नहीं आते, लोग तरह तरह की बात करते हैं, बाहर से ही बस रेस्टोरेंट में खिलाया और टपकाया, ये है इनकी ग्रैंड वेलकम, ठीक है। तो आप लोग ही बताइए किस तरह का ग्रैंड वेलकम आपको कैसा लगा इनका grand welcome by one and only mummy ji. और मम्मी जी तो भैया शाम को ऑफिस से लेते हुए ले आए मम्मी को, कौन सा मम्मी ने कोई प्रिपरेशन करी, मम्मी ऑफिस भी ले गई आंचल को, आंचल की मम्मी नीचे थी। देखिए थोड़ी शराफत होती है लोगों में, जो इज्जतदार लोग होते हैं, कि ऐसे ही किसी के सामने ना पहुंच जाओ, हाँ ऊपर से समधी समधन, ठीक है, लेकिन नहीं, मम्मी ने तो कहा था आंटी जी ऊपर आ जाओ। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्या होता है। अब तो बग्गा ने बोल दिया ये चैनल तुम्हारा, कैमरा भी बस आंचल के हाथ में ही होगा, अब आंचल ही वीडियो बनाएगी। हाँ मतलब वहाँ पे कंचन आ गई है तो अब यहाँ पे आंचल को उतारा जा रहा है कंपटीशन में। आंचल याद रखना, तुम अपना चैनल खोलो, अपना चैनल और अपना एडसेंस, अपने अकाउंट है ना, पैन कार्ड वगैरह सब अपना लगा ना, पासपोर्ट या जो भी डॉक्यूमेंट्स, याद रखना। ये लोग इनका अकाउंट अलग रखो, अपना अलग रखो, हर चीज़ दिखाओ, शॉपिंग जो शादी की कर रही हो और जो शगुन दिया है उसका भी डाले देना वीडियो, वैसे हो सकता है तुमने बनाया हो, क्योंकि टाइम आने पे ये लोग तुम्हें भी गलत प्रूव करेंगे। जो अंकुश के साथ किया वो तुम्हारे साथ ना करें भैया, हम तो हमेशा से देखो सच के साथ हैं, चैनल का नाम ही हमारा Sach ka Sath है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and yes thank you once again for your lovely wishes, bye bye.